Hello everyone, welcome to my new video. इस वाले वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं aromaticity, Non Aromaticity, Anti Aromaticity. पिछली क्लास जो hyperconjugation के ऊपर थी, उसके बाद आपको एम एस चौहान का Homework भिजवा दिया गया था टेलीग्राम के ऊपर। साथ में आज आपको बता देते हैं, आज हम जैसे पिछली क्लासेस में भी हमने JEE Advanced के पी वाई क्यूज भी किए थे, आज हम ओलंपियाड के भी पी वाई क्यूज करने वाले हैं, ठीक है, INCHO के, समझ आ रहा है? ठीक है, तो बिल्कुल तैयार रहिए उसके लिए। उस लेवल का पढ़ाते हैं हम, तो उस लेवल के पी वाई क्यूज भी हम आपको करवाएंगे आज, और खुश हो जाइए उनको करके, कॉन्फिडेंस आ जाएगा। JEE Advanced के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको एक चीज़ समझनी पड़ती है, JEE Advanced के लिए आपको सब कंप्लीट नहीं करना पड़ता है, ठीक है, आपको वही कंप्लीट करना होता है जिसमें आप अच्छे होते हो, उससे भी बहुत अच्छे मार्क्स आ जाते हैं, because literally आप 40, 50, 60% मार्क्स पे भी iit चले जा सकते हो, ठीक है। तो वही चीज़ आपको समझनी पड़ती है JEE Advanced के पॉइंट ऑफ व्यू से। JEE Main, JEE Advance दोनों डिफरेंट एग्जामिनेशंस हैं, you need to understand that. अब स्टार्ट करते हैं टॉपिक के साथ। टॉपिक में हमारे पास आता है Huckel's rule. Huckel's rule का भी एक्चुअल में एक डेरिवेशन होता है छोटू सा, जो मैं आपको अभी बताने वाला हूँ। सबसे पहले आपको इनऑर्गेनिक chemistry के केमिकल बॉन्डिंग की एमओटी से याद होगा। क्या याद होगा कि अगर मैं मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स लेता हूं तो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स तीन प्रकार के हमारे पास होते हैं। मैंने आपको पिछली क्लास में भी एक बार दिखाया था। एक होता है ABMO, एक होता है NBMO मतलब नॉन बॉन्डिंग, एक होता है BMO मतलब बॉन्डिंग, ठीक है। ये आपने चीजें पढ़ी होंगी इनऑर्गेनिक के केमिकल बॉन्डिंग के अंदर। अगर हम stability की बात करते हैं तो stability BMO की ज्यादा रहती है, सिमिलरली NBMO की उससे कम रहती है, ABMO की उससे कम रहती है। तो अगर हम एनर्जी के पॉइंट ऑफ व्यू से बात कर लें तो जैसे आपके सामने डिराइव भी किया था मैंने वो M G H, M G zero वाले एग्जाम्पल से, कि उसकी stability ज़्यादा होगी, उसकी पोटेंशियल एनर्जी ज़्यादा होगी जो ज़्यादा अनस्टेबल होगा। इसलिए ABMO की जो पोटेंशियल एनर्जी होगी वो NBMO से ज़्यादा होगी, वो BMO से ज़्यादा हो जाएगी। ये चीज़ हम लोगों को पता है, पॉज करके लिख लीजिए। अब अगर हम बात करते हैं frost सर्कल के बारे में, जो frost सर्कल है उसी से एक्चुअली आपके पास Huckel's rule बन के आता है। ये कुछ लोगों को डाउट भी होगा जिन्होंने स्कूल में पढ़ के रखा होगा कि भाई y four n plus two pi, y four n pi, वही चीज़ मैं आपको दिखाने वाला हूँ। दूसरी चीज़, एक LCCS rule भी होता है जो वंस अगेन इग्नोर्ड रहता है, तो इसलिए आपको ध्यान से समझना है आज के लेक्चर को, ठीक है, because इससे क्वेश्चंस बहुत आते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं frost सर्कल बोलना चाहूँ, frost सर्कल मतलब क्या है? कुछ भी नहीं है। फॉर एग्जाम्पल मैंने एक ट्रायंगल लिया, मैंने एक स्क्वायर ले लिया। बेसिकली ये ट्रायंगल स्क्वायर नहीं है, ये आपके पास साइक्लिक कंपाउंड्स हैं जो मैं आपको लेके दिखा रहा हूँ, ठीक है। फॉर एग्जांपल हमने ये कंपाउंड्स लिए, cyclopentane, cyclobutane, cyclopropane and cyclohexane, ये आपके पास है चार कंपाउंड्स। Frost सर्कल क्या है? कुछ भी नहीं है। Frost सर्कल बोलने का अभिप्राय ही ये है कि जो मेरे पास वर्टिसेस हैं, वर्टिसेस हैं उन सभी को मैंने एक सर्कल के ऊपर रख दिया, ठीक है। उन सभी को मैंने एक सर्कल के ऊपर रख दिया, बस इसी सर्कल को हम बोलते हैं Frost सर्कल। आप बोलोगे भाई तीन पॉइंट्स क्यों चाहिए? अरे मेरे भाई सर्कल की इक्वेशन याद तो करो, x minus h whole square plus y minus k whole square is equal to r square, या x square plus y square plus two g x plus two f y plus c. तो हर किसी में तीन चाहिए होते हैं ना अपन को रिप्लेसमेंट्स, कॉन्स्टेंट्स की रिप्लेसमेंट्स, तो मिनिमम तीन पॉइंट्स चाहिए होता है कोई भी सर्कल बनाने के लिए। सिमिलरली साइक्लोपेंटेन में भी आप बना के देख सकते हो, जैसे सभी को ज्वाइन किया वर्टिसेस को, इसको हम बोल देते हैं Frost सर्कल। एंड सेम चीज़ आप सिक्स सेवन एट आपको हंड्रेड के लिए करना है, हंड्रेड के लिए भी कर सकते हो, ठीक है। तो इसकी डेफिनेशन लिख लीजिए पहले Frost सर्कल की। Frost circle is the circle, Frost circle is the circle, Frost circle is the circle formed by, formed by joining the vertices, formed by joining the vertices, joining the vertices of cyclic compounds, of cyclic compounds, of cyclic compounds, ठीक है। पॉज करके लिख लीजिए, वैसे लिखवाई दिया मैंने। अब आइए इसका सिग्निफिकेंस समझते हैं। अगर मैं एरोमेटिक कंपाउंड की बात करूं तो सबसे पहला एरोमेटिक कंपाउंड आपके दिमाग में आता है वो क्या है? बेंजीन, ठीक है। अगर मैं बेंजीन यहाँ पे लेना चाहता हूँ, बिल्कुल ध्यान से देखना, अब लिखना मत, इसको समझ लो जो मैं बोलने वाला हूँ। अगर मैं बेंजीन लेता हूँ, इसका हम लोग Frost सर्कल बनाना चाहेंगे तो Frost सर्कल बना लेते हैं। तो कैसे बनेगा Frost circle? For example benzene है तो मैं बना लेता हूँ थोड़ा सा बड़ा करके। बेसिकली सिक्स मेंबर्ड है फिगर, सिक्स मेंबर्ड फिगर आपके सामने बनाया गया है।
अब मैंने क्या किया, ये वाला जो हॉरिजॉन्टल लेवल है उसको हम रेफरेंस लेवल मान लेते हैं। रेफरेंस लेवल मतलब बेसिकली NBMO मान लेते हैं, नॉन बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल। तो ये हम मान लेते हैं NBMO का लेवल। तो ऑब्वियस सी बात है, दो मिनट पहले ही आपको दिखाया था, NBMO के ऊपर वाले हो जाएंगे ABMOs एनर्जी लेवल के हिसाब से। ये बेसिकली कुछ भी नहीं है, ये हम एनर्जी लेवल्स ही दिखा रहे हैं। क्या दिखा रहे हैं? एनर्जी लेवल्स ही दिखा रहे हैं। ठीक है, अब ध्यान से देखिए, तो ये हमारे पास एक लेवल है, ये एक लेवल है, ये एक लेवल है, ये लेवल है, ये लेवल है, ये लेवल है। अब ऑब्वियसली कुछ लोगों को डाउट आगा, आ सकता है कि भाई बेंजीन ऐसा क्यों बनाया, ऐसा क्यों नहीं बना दिया। ऑब्वियसली आना भी चाहिए अगर आप सोच रहे हो, ठीक है, ऐसा क्यों नहीं बनाया मेरे भाई। अगर आप ये बनाओगे, लॉजिकली समझो ना, NBMO पे तो हमारे पास बॉन्डिंग ही नहीं हो रही है, तो वहां पे अपन के पास कहाँ से आपने ये इलेक्ट्रॉन्स को, ये कार्बन्स को रख दिया, समझ आया या नहीं आया? ठीक है, तो सिंस वहां पे नहीं हो रही है इसलिए हमें इस प्रकार से बनाना पड़ रहा है ताकि कोई भी कार्बन उसके लेवल पे ना आए, बस एज सिंपल एज दैट। तो ऊपर वाले जो अनस्टेबल हैं उनको हम बोल रहे थे ABMOs, नीचे वाले जो हमारे पास स्टेबल हैं उनको हम बोल देंगे BMO। बेंजीन में कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं देखिए, two four six, six pi electrons हमारे पास मौजूद हो रहे हैं। तो उनको भी बना के दिखा देते हैं, देखिए ध्यान से। तो टू यहाँ पे आ जाएंगे, टू यहाँ पे आ जाएंगे, टू यहाँ पे आ जाएंगे, सिक्स पाई। तो आपको दिखा या नहीं दिखा? तो क्या ये कंपाउंड स्टेबल होना चाहिए या ये कंपाउंड अनस्टेबल होना चाहिए? लगाइए दिमाग। सबके सब जो हमारे पास इलेक्ट्रॉन्स हैं वो कहाँ पे चले गए? वो BMOs में चले गए। इसका मतलब ये जो कंपाउंड है वो हाईली स्टेबल बनके, हाईली स्टेबल बनके आ रहा है। पॉज करके लिख लीजिए, ठीक है, सभी के लिए क्लियर है। अब आगे चलते हैं। अब फॉर एग्जाम्पल मैंने एक कंपाउंड लिया जो हमारे पास है एक फोर मेंबर्ड रिंग। आइए फोर मेंबर्ड रिंग ले लेते हैं। तो लेट मी से आपके पास ये कंपाउंड दिया गया है, साइक्लोब्यूटाडाइन ये दिया गया है, ठीक है। अब बिल्कुल ध्यान से समझना, अगर हम इसका सिमेट्रिकल पार्ट बनाना चाहें, सिमेट्रिकल पार्ट, ठीक है। अच्छा, इसको पढ़ाने से पहले क्या मैं आपको एक और दिखा देता हूँ स्टेबल कंपाउंड ही, फिर मैं अनस्टेबल कंपाउंड दिखाने के ऊपर चलता हूँ because that will be better for understanding. For example मैंने ये ले लिया, ध्यान से देखना, सब मज़ेदार है, सब प्रूफ के साथ मैं आपको दिखा।
फॉर एग्जाम्पल ये कंपाउंड हमें दिया गया है, मैंने बोला प्रूव करिए without having the knowledge of Huckel's rule, because actually Huckel's rule आता ही frost सर्कल से है, समझ आ रहा है। तो हमने क्या किया, हमने इसका वंस अगेन बड़ा डायग्राम बना दिया। अच्छा, अब कुछ लोगों को यहाँ पे ये भी डाउट आ सकता है क्या एनबीएमओ पे कभी भी कार्बन्स नहीं हो सकते? बिल्कुल हो सकते हैं, आपको दिखाएंगे कैसे हो सकते हैं, आपने वैसे इनऑर्गेनिक में पढ़ा ही होगा। तो यहाँ पे हम लोगों ने ले लिया है एनबीएमओ जो हमारा लेवल है, because symmetrical होना चाहिए ना, ऊपर जितने ऑर्बिटल होंगे नीचे उतने ही होंगे, बस वही वाली बात है। तो यहाँ पे जहाँ तक पॉसिबिलिटी हो, नेचर हमेशा सिमेट्री पे ऑपरेट करती है, अगर पॉसिबल ही नहीं हो पाएगा फिर तो हमें सोचना पड़ेगा। ओके देखिए, तो ये वाले नीचे वाले मैंने बना दिए आपके पास बीएमओस जो लोअर एनर्जी लेवल पे हैं, ऊपर की तरफ हमारे पास हो जाएंगे, क्या हो जाएंगे, एबीएमओस। अब देखो यहाँ पे सिमेट्रिकल नहीं बन पाया, मैं वही बोल रहा हूँ, जहां तक ट्राई हो सके, ऑब्वियस सी बात है नेचर ऑपरेट्स ऑन सिमेट्री, लेकिन नहीं हो पाएगा तो फिर वहां पे तो हमें अलग तरीके से सोचना ही पड़ेगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे ध्यान से कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, छह इलेक्ट्रॉन्स हैं, दो यहाँ पे गए, दो यहाँ पे गए, दो यहाँ पे गए। तो क्या ये मॉलिक्यूल स्टेबल होना चाहिए या नहीं होना चाहिए? तो it is highly stable in, highly stable in. अच्छा, कुछ लोग अगर frost सर्कल में डाउट आ रहा हो, ठीक है, होल्ड रखना, huckel's rule पूरा का पूरा जनरलाइज कर देता है। मैंने डायरेक्टली huckel's rule से इसलिए स्टार्ट नहीं किया है जैसे बाकी लोग करते हैं, ताकि थोड़ा बहुत आपको फील आ जाए कि होता क्या है। अब देखिए, अब इंटरेस्टिंग चीज देखिए, फॉर एग्जाम्पल अगर मैं इसी कंपाउंड को ऐसे ले लेता हूं with a negative charge, with a negative charge, तो अब देखिए ध्यान से, अब क्या हो जाएगा, अब हमारे पास कितने इलेक्ट्रॉन्स एक्स्ट्रा हो गए, दो, चार, छः, आठ। आप बोलोगे ये पाई इलेक्ट्रॉन कैसे है, resonance याद करिए ना, तो resonance के टाइम पे ये जो माइनस बनेगा वो तो पाई ही बनेगा, आया समझ या नहीं आया? इसलिए वो भी एक पाई इलेक्ट्रॉन की तरह ही बिहेव करेगा। तो सिक्स तो हम बना चुके हैं, टू और बनाने चाहिए, बना दीजिए। अगर ये सोचा आपने तो गलत है, याद करिए एटॉमिक स्ट्रक्चर, इसलिए एक यहाँ पे जाएगा, एक यहाँ पे चला जाएगा। तो क्या ये मॉलिक्यूल स्टेबल होना चाहिए या ये अनस्टेबल होना चाहिए? ऑब्वियस सी बात है ये अनस्टेबल हो जाएगा, अनस्टेबल हो जाएगा। क्यों अनस्टेबल होगा? Because अब हमारे पास जो दोनों इलेक्ट्रॉन्स हैं वो ABMO के अंदर चले गए, वो ABMO के अंदर चले गए। इसका मतलब क्या हुआ कि ये वाला मॉलिक्यूल हो जाएगा अनस्टेबल, ये वाला मॉलिक्यूल हो जाएगा अनस्टेबल। आया समझ? लिख लीजिए इसको पॉज करके।
अब यहीं से आपको थोड़ा बहुत फील आने लग पड़ा होगा कि कैसे stability अनस्टेबिलिटी डिटरमाइन हो रही है। जैसे देखिए फॉर एग्जाम्पल अगर मैं एक और मॉलिक्यूल लेता हूँ, देखिए इस मॉलिक्यूल को ध्यान से जो हमने पहले बनाया था, पहले मैं स्टेबल दिखा रहा था, अब अनस्टेबल के ऊपर भी दिखा देते हैं। ये देखिए, इसका हम लोग बनाना चाहेंगे, क्या बनाना चाहेंगे, Frost सर्कल, ये हो जाएगा। ये हॉरिजॉन्टल लेवल है, यहाँ पे हम ले लेंगे NBMO। सबसे ज़्यादा जो स्टेबल होगा वो हो जाएगा BMO, सबसे ज़्यादा अनस्टेबल होगा वो हो जाएगा ABMO। ठीक है, अब कितने पाई इलेक्ट्रॉन्स इस वाले मॉलिक्यूल में प्रेजेंट हो रहे हैं, जैसे कि आप लोग देख सकते हो, दो यहाँ पे, दो यहाँ पे, तो टोटल चार प्रेजेंट हो रहे हैं। तो दो यहाँ पे एंड एक यहाँ, यहाँ। आया समझ या नहीं आया? तो सिंस अब सबके सब जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो प्रेजेंट नहीं हो रहे हैं BMOs में, इसलिए ये हो जाएगा अनस्टेबल। लेकिन इंटरेस्टिंग चीज देखिए जो आपको कोई भी नहीं बताता है, ध्यान से देखना, इसमें कॉन्जुगेशन है लेकिन कॉन्जुगेशन पॉसिबल नहीं होगा, resonance is not possible. क्यों भाई, कैसे? देखो ना मेरे भाई ध्यान से, ये क्या है? ये है अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स। क्या है? अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स। तो इसलिए यहां पे resonance पॉसिबल नहीं हो पाएगा। जैसे पिछले केस में आइए, ये इधर देखिए, दिखने में क्या है, कॉन्जुगेशन है, लेकिन resonance देखो कितना अच्छा अल्ट्रा Advanced लेवल क्वेश्चन बन सकता है। resonance पॉसिबल नहीं हो पाएगा, क्यों? Because unpaired electrons present हो रहे हैं। आप बोलोगे भाई अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स है तो resonance क्यों नहीं हो रहा है? अरे भाई याद करिए ना, जो मैंने आपको ये एग्जाम्पल दिया था, ये वाला, ये वाला याद है resonance के टाइम से। अगर आप इसमें resonance करवाते हो आपके हिसाब से ये होना चाहिए, जैसे एक इधर, एक इधर, इधर, एक इधर। तो ये एक्चुअली resonance नहीं होता है, ये रीअरेंजमेंट होता है, because initial number of unpaired electrons are not equal to final number of unpaired electrons. ठीक है, इसलिए हम थोड़े टाइम में आपके सामने बोलने भी वाले हैं कि anti aromatic compounds cannot show resonance in spite of having a conjugated system. आया मजा? ठीक है, तो इसलिए इसमें यहाँ पे resonance पॉसिबल नहीं हो पाएगा because दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स आ रहे हैं, दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स आ रहे हैं। एक और दिखा देते हैं, फिर जनरलाइज कर लेंगे हम। ठीक है, देखिए फॉर एग्जाम्पल हमने ये मॉलिक्यूल लिया, ये वाला मॉलिक्यूल, इसका frost सर्कल बना लेते हैं, बनाइए। आप बोलोगे भाई ऐसा ही क्यों बनाया है, लॉजिकली समझो, ठीक है, बिकॉज अगर हम दो नीचे बनाएंगे, दो नीचे बनाएंगे तो फिर दो इलेक्ट्रॉन्स साथ में नहीं आ पाएंगे। जैसे अब ध्यान से देखना, अगर मैं यहाँ पे एन बी एम ओ बनाता हूँ तो अनपेयर्ड आ जाते ना, अगर आप दो नीचे बनाते, समझ आ रहा है, वन वन देना पड़ता। तो नेचर वैसे बिहेव करता है stability के पॉइंट ऑफ व्यू से। A B M Os and B M Os ये हमारे पास एनर्जी लेवल्स हैं। कितने पाई इलेक्ट्रॉन्स हैं इसके अंदर भाई साहब, पहले तो ये मार्क कर लेते हैं जहां जहां पे जगह है रखने के लिए, दो पाई इलेक्ट्रॉन। तो क्या ये मॉलिक्यूल स्टेबल होना चाहिए, अनस्टेबल होना चाहिए? भयंकर स्टेबल होना चाहिए, बिकॉज सबके सब हमारे पास है बी एम ओज के अंदर, बी एम ओज के अंदर। अब खेल थोड़ा सा पलटते हैं। फॉर एग्जाम्पल हमने ये मॉलिक्यूल ले लिया, फॉर एग्जाम्पल हमने ये मॉलिक्यूल ले लिया। अब देखिए यहाँ पे कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, टू प्लस टू फोर। आप बोलोगे ये क्यों है, बिकॉज आपको दिख ही रहा है क्यों। तो यहाँ पे चार हो गए, मतलब एक इधर इधर, तो क्या हो जाएगा ये, ये हो जाएगा भयंकर अनस्टेबल, भयंकर अनस्टेबल। एंड क्या यहां पे resonance होगा? देखिए resonance भी नहीं होगा। देखो कितनी बारीक बारीक चीजें हैं जो लोग इग्नोर कर देते हैं बताने। resonance भी नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? बिकॉज आपके सामने ही मैंने आपको दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स रेड कलर के बना के दिखा दिए, रेड कलर के बना के, ठीक है, आया समझ? पॉज करके लिख लीजिए इसको। अब देखिए तो हमने क्या डिराइव किया, ठीक है। अगर आपको कुछ भी समझ नहीं आया कोई दिक्कत नहीं है, आप समरी से भी काम चला सकते हो, बिकॉज मैक्सिमम लोग समरी से ही काम चला रहे होते हैं इसमें। हमने ये देखा कि अगर हम स्टेबल कंपाउंड्स की बात करें, स्टेबल कंपाउंड्स, तो उनमें कितने पाई इलेक्ट्रॉन्स थे। देखिए यहां पे थे टू पाई, यहां पे अगर हम जाएं ये अनस्टेबल था, दिखाया था आपके सामने, ये स्टेबल था, यहां पे थे six pi, two four six, and the very popular जहां से खेल स्टार्ट हुआ बेंजीन सिक्स पाई। मतलब अभी तक हमने देखा कि टू पाई में stability थी, फिर सिक्स पाई में stability.
अगर मेरे भाई हम लोग अनस्टेबल की बात करें, अनस्टेबल, तो अनस्टेबल कहाँ कहाँ पे थे? देखिए ध्यान से पिछले पेज के ऊपर। अनस्टेबल यहाँ पे था जिसमें फोर पाई इलेक्ट्रॉन थे, दो प्लस दो चार। सिमिलरली यहाँ पे भी फोर पाई थे। सिमिलरली मेरे भाई यहाँ पे आपके पास रेड वाले में एट पाई थे। तो मतलब हम लोगों ने देखा कि जो फोर पाई है वो अनस्टेबल था, एट पाई अनस्टेबल था। तो क्या आपको पैटर्न दिखाई दे रहा है या नहीं दिखाई दे रहा है? अरिथमेटिक प्रोग्रेशन तो आपने पढ़ा ही होगा, A plus N minus one into D. देखिए टू के बाद सिक्स, तो सिक्स के बाद क्या होना चाहिए? सिक्स के बाद हमारे पास होना चाहिए टेन पाई, फिर fourteen pi, eighteen pi, etcetera etcetera. आया समझ? Huckel's rule कैसे डिराइव होता है? सिमिलरली अनस्टेबल में क्या थे? फोर पाई, एट पाई, इसके बाद क्या हो जाएगा? बारह पाई, सोलह पाई, मतलब फोर का मल्टीपल ये बन के आ जाएगा। तो यहां से हमें क्या समझ आ रहा है? यहां से हमें समझ आ रहा है ये जो पैटर्न है वो हमारे पास लीड करेगा एक general टर्म के लिए, और वो general टर्म क्या बन जाएगा? Four N plus two pi electrons पे stability हम लोगों को मिलेगी, वेयर एज फोर एट ट्वेल्व मतलब फोर एन पाई इलेक्ट्रॉन्स पे हम लोगों को अनस्टेबिलिटी। आया मजा या नहीं आया? यहाँ पे stability मिल रही है, वेयर एज यहाँ पे अनस्टेबिलिटी। तो अभी तक आपको कुछ भी समझ नहीं आया, ये सिंपल डेरिवेशन है, <laughs> ये सिंपल मैथ्स आपको दिखा दिया। बस इसी चीज को, इसी चीज को इस चैप्टर में हम लोग बोल देते हैं एरोमेटिक कंपाउंड्स, एंड इसी चैप्टर में इस चीज को जो भयंकर अनस्टेबल है, एरोमेटिक का बिल्कुल विपरीत, तो एंटी एरोमेटिक। तो भाई डिराइव कर दिया आपके सामने Huckel's rule. जो एरोमेटिक होते हैं वो भयंकर स्टेबल होते हैं, जो एंटी एरोमेटिक होते हैं वो भयंकर अनस्टेबल होते हैं। ठीक है, पॉज करके लिख लीजिए, पॉज करके लिख लीजिए। बस इसी चीज को हकल्स ने जनरलाइज कर दिया था, तो वही हम आपको लिखवा रहे हैं। लिखिए Huckel's rule, बट इसमें भी कुछ चीजें इग्नोर्ड होती है बाकी लोगों के द्वारा, वो बताएंगे हम आपको। पहले लिख लीजिए Huckel's rule, Huckel's rule for determining aromaticity.
Huckel's rule for determining aromatic compounds, for determining aromatic compounds. Number one क्या होना चाहिए? नंबर वन, जहां से डेरिवेशन स्टार्ट हुआ साइक्लिक होना चाहिए ना, ठीक है। स्टार्ट ही हमने सिस्टम जो लिए थे साइक्लिक से ही लिया था, बिकॉज frost सर्कल साइक्लिक के ऊपर ही बना पाएंगे, लीनियर के ऊपर कैसे बनाओगे भाई। अच्छा, साइक्लिक होना चाहिए। सेकंड चीज क्या होनी चाहिए? सभी सिस्टम्स में कॉन्जुगेशन था, एरोमेटिक में तो resonance भी होगा प्रॉपर तरीके से, जैसे बेंजीन आपको दिखाया या वो सिक्स पाई वाला आपको दिखाया, सभी में resonance भी होगा बिकॉज सबके सब बी एम ओज में बैठे हैं, तो वहां पे कोई दिक्कत नहीं है कि resonance है या नहीं है, ज़्यादा नहीं सोचना है। थर्ड पॉइंट, कितने इलेक्ट्रॉन्स होने चाहिए, सब डिराइव कर दिया भाई, ठीक है। तो होना चाहिए four n plus two pi electrons, जहां पे एन क्या है, एन एक होल नंबर है, ठीक है, zero one two three four five six जो भी आप डालना चाहो उस हिसाब से, वो भी आपको प्रूफ किया है। फोर्थ rule जो है, जो बाकी लोग नहीं बताते हैं, वो हमारे पास है L C C S rule. L C C S rule, इसका मतलब क्या है, इसको पहले लिख लीजिए, मतलब बताएंगे आपको। Largest, largest cyclic conjugated system, मतलब बेसिकली चारों कंबाइन करके हमारे पास बनता है, तीनों कंबाइन करके बनता है L C C S. Pause करके लिख लीजिए, लार्जेस्ट साइक्लिक कॉन्जुगेटेड सिस्टम। अब इसका मतलब क्या है वो समझते हैं। आइए क्वेश्चंस पे चलते हैं, तभी आपको समझ आएगा। दनादन क्वेश्चंस। क्वेश्चन ये है अभी के लिए कि एरोमेटिक है या नहीं है, बस उतना ही डिटरमाइन करना है। तो फॉर एग्जांपल मैंने एक मॉलिक्यूल लिया जो हमारे पास है ये, समझ आ रहा है। अब मैंने आपसे पूछा क्या ये सिस्टम एरोमेटिक है या नहीं है, तो अगर आप लोग ऐसे सोच के बोलते हो कि भाई ये बेंजीन एरोमेटिक है, एरोमेटिक है, तो गलत तरीका है। Huckel's rule ये नहीं बोलता। Huckel's rule जो होता है, please understand, it can only be applied to monocyclic systems. तो अगर आपके टीचर ने ये बताया है कि भाई ये एरोमेटिक है, ये एरोमेटिक है, पूरा सिस्टम एरोमेटिक है, तो वो गलत है, ठीक है, वो मेरे भाई गलत है, बिकॉज Huckel's rule जो था वो अप्लाई ही हो सकता है मोनोसाइक्लिक के लिए, ठीक है, मोनोसाइक्लिक के लिए, इसलिए L C C S rule बनाया गया। देखिए, तो सबसे पहले आपको दिख रहा है कि दो साइकिल हैं। क्या दिख रहा है कि दो साइकिल है, तो ऑब्वियस सी बात है सिस्टम तो मोनोसाइक्लिक नहीं है, लेकिन हम इसको मोनोसाइक्लिक बना सकते हैं। कैसे, वो देखिए।
लार्जेस्ट साइक्लिक कॉन्जुगेटेड सिस्टम देखना है, तो देखते हैं, आइए। तो मैंने फॉर एग्जांपल यहाँ से स्टार्ट किया, आप कहीं से भी कर सकते हो, साइकिल है ना, यहाँ से किया, चलता गया, मुझे कॉन्जुगेशन मिल रही है, साइकिल मिल रही है, कॉन्जुगेशन मिल रही है, साइकिल मिल रही है, चलता जा रहा हूँ मैं, इधर आया। तो लॉजिकली सोचो, क्या मुझे इधर जाना चाहिए या मुझे इधर जाना चाहिए? अगर मैं इधर जाता हूं ऊपर की तरफ तो मुझे साइक्लिक कॉन्जुगेटेड सब मिल रहा है, लेकिन मेरे भाई क्या वो लार्जेस्ट है? लार्जेस्ट नहीं है ना, बिकॉज लार्जेस्ट ये सिस्टम नहीं है जिसमें साइक्लिसिटी एंड कॉन्जुगेशन प्रेजेंट है। लार्जेस्ट एक्चुअली क्या है, अगर मैं राइट हैंड साइड जाता हूं, जैसे चलिए अगर मैं राइट हैंड साइड चलता हुआ गया, देखिए साइक्लिक है, कॉन्जुगेटेड है, साइक्लिक है, कॉन्जुगेटेड है, साइक्लिक है, कॉन्जुगेटेड है, साइक्लिक है, कॉन्जुगेटेड है, यस। तो अब देखो, अब जो पूरा सिस्टम है उसको मैंने एक सिस्टम बना दिया। तो अब मैं Huckel's rule अप्लाई कर सकता हूं, largest cyclic conjugated system. Cyclic बोलने का मतलब क्या होता है, याद करिए, थर्मो थर्मोडायनेमिक्स बताया जाता है ना कि जहां जैसे ये आपको लग रहा है कि साइकिल नहीं है, लेकिन ये भी साइकिल है ना, क्यों? बिकॉज आपने यहां से स्टार्ट किया, ऊपर गए बी से, बी से वापस ए पे आए, तो जहां से स्टार्ट किया अगर आप वहीं पे वापस पहुंचते हो तो उस प्रकार के सिस्टम को हम लोग बोलते हैं साइक्लिक सिस्टम। बस वही चीज यहाँ पे भी हो रही है, जहां से स्टार्ट किया वहीं पे वापस पहुंच। अब इस सिस्टम में कॉन्जुगेशन है, साइक्लिक है, कितने पाई इलेक्ट्रॉन्स इस सिस्टम में? 2, 4, 6, 8, 10। बस, तो ये सिस्टम बन जाएगा, ठीक, ये सिस्टम बन जाएगा मैटिक, ठीक है। ये ऐसे किया जाता, ऐसे करते हैं Huckel's rule का एप्लीकेशन। ऐसा नहीं कि दो दो रिंग्स दे दिए तो आपने सॉल्व कर दिया। जैसे देखिए नंबर बी, अब ऑब्वियसली कुछ लोगों को डाउट ये भी आ रहा होगा, जैसे मैंने ये लिया, ध्यान से देखिए, बिल्कुल ध्यान से समझना। देखो फॉर एग्जाम्पल आपको ये मैंने बोला कि ये बताइए Huckel's rule में, अब देखो <laughs> जो लोग दो दो पढ़ के आ रहे होंगे कि भाई ये तो एरोमेटिक है लेकिन ये तो नहीं है, हम्म, तो क्या पूरा सिस्टम एरोमेटिक होना चाहिए? नहीं होना चाहिए, फिर फंस जाओगे आप। तो वैसे नहीं करना है। हाँ, एक लेवल और होते हैं टीचर्स यहाँ पे, वो बोल देते हैं कि अगर एक भी एरोमेटिक बन गया तो पूरा एरोमेटिक बन गया, वो तो और गए गुजरे। ऐसे नहीं करना है आपको, ठीक है। ध्यान से समझिए क्या होगा। फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ से स्टार्ट किया, आप कहीं से भी कर सकते हो यार, अपनी अपनी मर्जी है। मैंने यहाँ से किया, चलता गया मैं, साइक्लिक कॉन्जुगेटेड, मतलब साइकिल भी है, कॉन्जुगेशन भी है, साइकिल भी है, कॉन्जुगेशन भी है, साइकिल भी है, कॉन्जुगेशन भी है, साइकिल भी है, कॉन्जुगेशन भी, यहाँ पे आया। तो क्या मुझे राइट जाना चाहिए या मुझे ऊपर जाना चाहिए? लॉजिकली समझो, राइट हैंड साइड तो कॉन्जुगेशन ही नहीं है ना, है ना, कॉन्जुगेशन ही नहीं है, इसलिए मुझे ऊपर जाना पड़ेगा, साइक्लिक कॉन्जुगेटेड। तो जिस सिस्टम से मुझे मतलब है वो बस ये वाला सिस्टम है, वो बस ये वाला सिस्टम है जो हमारा LCCS को सेटिस्फाई कर रहा है। देखो कितनी गलत फहमी अभी आपकी क्लियर हो रही होंगी। तो इस सिस्टम में, इस पूरे सिस्टम को हमने इसमें कन्वर्ट कर लिया। अब यहाँ पे देख लेते हैं, साइक्लिक है, कॉन्जुगेटेड है, पाई कितने हैं, छः पाई है, आठ पाई नहीं है, छः पाई है, बिकॉज इतने ही सिस्टम में LCCS हो पा रहा है, लार्जेस्ट कॉन्जुगेटेड साइक्लिक सिस्टम। तो हेंस ये भी एरोमेटिक बन के आ जाएगा, ये भी एरोमेटिक बन के आ जाएगा। आया समझ कैसे खेल होता है LCCS का मेरे भाई? ठीक है, तो गलती मत करिए। नंबर सी देखिए, फॉर एग्जाम्पल ये लिया, क्या इस सिस्टम में LCCS मतलब सॉरी, क्या ये सिस्टम एरोमेटिक है या नहीं है? देखिए फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ से स्टार्ट किया, conjugated cyclic conjugated cyclic conjugated cyclic conjugated cyclic, लेकिन मैं यहीं पे रुक जाऊंगा। तो मेरे भाई ये तो साइक्लिक सिस्टम ही नहीं है, ये मेरे भाई साइक्लिक सिस्टम ही नहीं है। तो अगर आपके टीचर्स आपको पढ़ा रहे हैं कि ये साइक्लिक सिस्टम है तो वो गलत है। Huckel's Rule के हिसाब से ये सिस्टम तो साइक्लिक ही नहीं है। तो जब साइक्लिक ही नहीं हुआ तो आपके पास कहाँ से Aromaticity, कहाँ से Anti Aromaticity, इसलिए इनको हम बाद में नॉन एरोमेटिक बोलते हैं। आया मजा या नहीं आया, क्या चल रहा है? देखिए फॉर एग्जाम्पल और क्या ले सकते हैं, ये देख लो, चलो LCCS भी हो जाएगा आप, ठीक है, कर लीजिए भाई इसको ध्यान से करके कर सकते हैं ना, अब इसमें क्या दिक्कत है, ठीक है। तो ये वाला आपके पास एरोमेटिक बन जाएगा। पॉज करके लिख लीजिए। तो पूरे सिस्टम को एक सिस्टम में कन्वर्ट करके अपन को करना होता है, ठीक है। जैसे ये दिखा दूं क्या, देख लो एक बार। फॉर एग्जांपल आपने यहाँ से स्टार्ट किया, चलता गया चलता गया, एरोमेटिक है, कॉन्जुगेटेड है, चलता गया चलता गया, एरोमेटिक है, कॉन्जुगेटेड है। ऊपर जाऊं या राइट जाऊं, राइट में हमारे पास कॉन्जुगेशन है, साइक्लिसिटी है, तो राइट जाऊंगा, बड़ा सिस्टम है। इधर राइट जाऊं या ऊपर जाऊं, ऑब्वियस सी बात है राइट जाऊंगा, क्यों? तो साइक्लिसिटी है एंड कॉन्जुगेशन है, बस मैं इधर पहुंच जाऊंगा। अब इस पूरे सिस्टम में जिसमें तीन रिंग्स थी, तीन साइकिल्स थी, उसको मैंने कन्वर्ट कर लिया है एक सिंपल से सिस्टम में जो हमारे पास एक मोनोसाइक्लिक। अब जैसे फॉर एग्जांपल India है ना, तो India स्टेट्स में डिवाइडेड है, लेकिन अगर आप ऊपर से देखोगे तो India का एक मैप दिखेगा आपको बड़ा, बस। अब हम स्टेट्स नहीं देख रहे, हमने पूरे कंट्री को देखना स्टार्ट कर दिया, ठीक है। तो अगर आपको ये पढ़ाया जाता है ये एरोमेटिक ये एरोमेटिक, तो पूरा सिस्टम एरोमेटिक, गलत है, वो गलत है, बिकॉज Huckel's Rule वैसे अप्लाई ही नहीं होता है। Huckel's rule can only be applied to monocyclic systems, ठीक है। तो अगर हम इसकी बात करें तो कितने पाई इलेक्ट्रॉन्स हैं, 14 पाई।
देख सकते हो ना, two four six eight ten twelve fourteen, cyclic भी है, कॉन्जुगेटेड भी है, तो पूरा का पूरा सिस्टम बन के आ जाएगा एरोमेटिक। पॉज करके लिख लीजिए, पॉज करके लिख लीजिए, तो वेरी इंपॉर्टेंट, गलत फहमी आई होप क्लियर हो रही हूँ आपकी। ओके नेक्स्ट आगे चलते हैं। नंबर ई क्वेश्चन रहेगा आज के लिए, ट्राई करना है इसको। नंबर ई ये है, तो हम बोलते हैं पायरोल। नंबर एफ फ्यूरन। ट्राई करिए और बताइए सोच के कितने ये क्या ये एरो, अभी तो हम सिर्फ ये डील करें कि एरोमेटिक है या नहीं, तो दोनों के दोनों एरोमेटिक होने वाले हैं, दोनों के दोनों एरोमेटिक होने वाले हैं। आप बोलोगे भाई कैसे, बता दीजिए एक बार, देख लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। टू फोर सिक्स, अब बोलोगे लोन पेयर पाई कैसे, अरे मेरे भाई resonance कराओ, lone pair is equal to pi हो जाएगा ना उस टाइम पे, वही हो रहा है। तो ये एरोमेटिक, सेम चीज यहाँ पे टू फोर सिक्स। अब बोलोगे ये वाली लोन पेयर क्यों नहीं ली, इस वाली लोन पेयर तो सिस्टम के बाहर है ना, आउट ऑफ द सिस्टम है, ठीक है, तो ये resonance में होगी, ये आउट ऑफ द सिस्टम है, ये बन के आ जाएगा एरो, प्लेन में नहीं है, ठीक है। पॉज करके लिख लीजिए। आइए अब आपको JEE Advance का क्वेश्चन करवा देते हैं, खुश हो जाइए उसको करके। लीजिए भाई करिए ट्राई। ये आपके पास है JEE Advanced 2017 का इंटीजर टाइप क्वेश्चन। पॉज करके ट्राई करिए और फिर हमारे साथ मैच करिए कि क्या आपका सही आंसर आया या नहीं आया। ऑफिशियल स्क्रीनशॉट है ये JEE Advance की साइट से ही। देखिए तो यहाँ पे टू फोर सिक्स एट पूछा क्या गया है, एरोमेटिक कौन कौन से होंगे, तो ये तो एरोमेटिक नहीं है, हमें दिख आठ है, यहाँ पे चार हैं, नहीं होगा, यहाँ पे दो हैं, बिल्कुल होगा, ये नहीं होगा तो इसमें तो एल सी सी एस ही नहीं बन रहा है ना, दूर दूर तक एरोमेटिक भी नहीं होगा, बाद में जाके एंटी एरोमेटिक भी नहीं होगा, लेकिन नॉन एरोमेटिक हो जाएगा। ये इसमें सब एल सी सी एस है, पूरा है, सब सेटिस्फाइड, सिक्स पाई बिल्कुल एरोमेटिक है, फोर पाई एरोमेटिक नहीं है, सिक्स पाई एरोमेटिक है, गलत एग्जाम्पल मैंने लिया ही था आपके सामने, ये तो एरोमेटिक है, बच्चा बच्चा कर सकता है अब, एरोमेटिक है इसके द्वारा, ठीक है। तो कितने बन गए, एक दो तीन चार, तो पांच सिस्टम हमारे पास एरोमेटिक है। देख लीजिए भाई Advanced का क्वेश्चन आपके सामने, ठीक है। आगे चलते हैं। तो अभी तक हमारे पास हो गए हैं एफ जी, आते हैं एच के ऊपर। ढंग से करना भाई, ढंग से, साथ साथ में नोट्स बनाओ, फॉरवर्ड कर करके मत देखो। जो बंदा फॉरवर्ड कर करके देख रहा होगा उसका कभी रिजल्ट ही नहीं आएगा, ठीक है। वो अगले साल के लिए फॉरवर्ड हो जाएगा, ड्रॉप ईयर के लिए, ठीक है। तो तब आके फिर पूरे लेक्चर्स देखना आराम से। तो अभी देख लो भाई ध्यान से, बिल्कुल प्रॉपर तरीके से कंसंट्रेशन लगा के, जैसे ऑफिशियल ऑफलाइन में फॉरवर्ड कर पाते हो क्या नहीं करते हो ना, वही सेम चीज़ यहाँ पे फॉलो करो। बस नोट्स साथ साथ में बनाओ, या जब मैं पॉज करके टाइम देता हूँ तब बनाओ, अंडरस्टैंडिंग तभी बढ़ेगी। ओके, ये सिस्टम ट्राई करिए एक बार, पर एच को सोच समझ के, पर आई। अब देखो यहाँ पे अगर आप वो सब पढ़ के आए होंगे जो कचरा आपको पढ़ाया जाता है, ठीक है, कि भाई एक सिस्टम है, बेंजीन है तो पूरा है, ये है वो है, वो गलत है, वो गलत नॉलेज है। Because यहाँ पे तो आपको मोनोसाइक्लिक सिस्टम नहीं दिखेगा, ठीक है, उस नॉलेज के हिसाब से बोल रहा हूँ, सही चीज़ें पढ़ो। जैसे संदीप माहेश्वरी भी बोलता है ना, या अगर बोलते हैं ना कि अगर आप दिमाग को कचरा फीड करोगे आउटपुट भी कचरा ही होगा ना। दिमाग को अच्छी चीज़ करो, same goes for the body also. Okay, number अब तीनों को पॉज करके एक बार ट्राई कर लो, फिर मैच करो कि सही किया आपने या नहीं। देखो नंबर एच में अगर आपको एल सी सी एस नहीं आता, पेरिफेरल नहीं आता, तो फंस जाते। फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ से स्टार्ट किया, फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ से स्टार्ट किया, इसमें हाईलाइटर होता, यहाँ से स्टार्ट किया, ओके नाइस। देखिए एल सी सी एस साइक्लिक है, कॉन्जुगेटेड है, साइक्लिक है, कॉन्जुगेटेड है, साइक्लिक है, कॉन्जुगेटेड है, साइक्लिक है, कॉन्जुगेटेड है, बिल्कुल है। तो मैंने इतनी बड़ी साइकिल्स, फॉर एग्जांपल दो तीन पाँच सेवन, सेवन साइकिल्स को हमने मोनोसाइक्लिक बना लिया। आया समझ या नहीं आया क्या किया? तो बेसिकली हम लोगों ने जो सेवन साइक्लिक सिस्टम है उसको एक मोनोसाइक्लिक सिस्टम में कन्वर्ट कर लिया। अब हम Huckel's Rule लगा सकते हैं, इसके पहले नहीं लगा सकते थे आप। अब देखिए तो two four six eight ten twelve fourteen sixteen eighteen, eighteen pi four n plus two का मल्टीपल है, तो बिल्कुल एरोमेटिक बन, ये सिस्टम एरोमेटिक बन जाएगा मेरे भाई। नंबर आई को देख लेते हैं, क्या आप नंबर आई में सेम चीज़ कर सकते हो? बिल्कुल कर सकते हो। इधर से चलता गया चलता गया, एरोमेटिक है, सॉरी साइक्लिक है, कॉन्जुगेटेड है, सब हमारी कंडीशंस बिल्कुल ट्रू हो रही हैं। एंड पाई इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं? Two four six eight ten twelve fourteen, या fourteen two n four n plus two pi का मल्टीपल है, बिल्कुल है, ये भी एरोमेटिक बन के आ जाएगा। अब नंबर जे में देखिए, जिन लोगों को पूरी नॉलेज नहीं तो बोलेंगे एक एरोमेटिक है, एक एक एंटी, एक नॉन एरोमेटिक है, एरोमेटिक है, एरोमेटिक है, नॉन एरोमेटिक। गलत। वैसे अप्लाई ही नहीं होता है आपका huckel's rule, ठीक है। पहले आपको देखना है कि क्या मैं इस सिस्टम को कन्वर्ट कर सकता हूँ मोनोसाइक्लिक में, बिल्कुल कर सकता हूँ। फॉर एग्जाम्पल यहाँ से स्टार्ट किया, देखिए कॉन्जुगेशन है, साइक्लिक है, कॉन्जुगेशन है, साइक्लिक है, कॉन्जुगेशन है, साइक्लिक है। ऊपर जाऊँ या राइट जाऊँ, राइट जाना प्रॉफिटेबल है बिकॉज बड़ी साइकिल मिल जाएगी, तो ये बन जाएगा, ये बन गया। इस साइकिल में टेन पाई इलेक्ट्रॉन्स हैं इस रिंग में जो हमने साइकिल बनाई, तो बिल्कुल ये भी एरोमेटिक बन के पॉज करके लिख लीजिए। आया फंडा समझ, आया फंडा समझ। नेक्स्ट आइए उसके बाद के के बाद के। फॉर एग्जाम्पल आपको दिया गया है पिरिडीन, तो very popular pyridine, number L. For example आपको दिया गया है माइनस, ट्राई करिए इसको। और क्या दे सकते हैं, और भी डाल देते हैं। हाँ खुद से करोगे ना, हाँ आगे बढ़। J E E is equal to दिमाग, डे वन से बोल रहा हूँ, आज बोल दो हज़ार सोलह तो जब से पढ़ा रहे हैं, दो हज़ार सोलह से पढ़ा रहे हैं, डे वन ऑफ कॉलेज से, तब से बोलते आ रहे हैं। जितना रटोगे उतना फंसोगे। ओके ट्राई करिए भाई, पॉज करके ट्राई करना एंड फिर चारों को साथ में देखिए। ये हमारे पास है बोरॉन के ऊपर वैलेंसी, ओके तो ये दिया गया। अच्छा नंबर के एल तो आसान है, एम भी आसान है मेरे हिसाब से। नंबर के में आप क्या देख सकते हो, टू फोर सिक्स बिल्कुल एरोमेटिक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है ना, सिंपल है ना। तो कुछ लोग का डाउट आ रहा होगा ये लोन पेयर, अरे भाई वो सिस्टम के बाहर है, ठीक है, वो सिस्टम के बाहर है। बना के दिखा देते हैं आपको एक बार। फॉर एग्जाम्पल ये है, ये पाई बॉन्ड्स वाले हैं, ये मतलब पाई बॉन्ड बना है इसके द्वारा, तो लोन पेयर ऐसे बाहर बैठा होगा। जो पाई बॉन्ड्स का प्लेन है फॉर एग्जाम्पल वो ऐसा प्लेन है, अरे एंड जो लोन पेयर वाला प्लेन है वो ऐसा है, मतलब बिल्कुल 90 डिग्रीज पे है वो। तो resonance कैसे हो जाएगा, वो आउट ऑफ द सिस्टम है। अच्छा नंबर एल में आप देख सकते हो ना कैसे पूरा सिस्टम में कॉन्जुगेशन है, सब है एल सी सी एस के द्वारा, तो ये बन जाएगा एरोमेटिक, छः पाई इलेक्ट्रॉन बनेंगे पाई। अच्छा यहाँ पे क्या होगा, कॉन्जुगेशन ही नहीं है ना, सी एच टू में कौन सी कॉन्जुगेशन है भाई? ये बन जाएगा नॉन एरोमेटिक बनेगा, लेकिन अभी के लिए एरोमेटिक नहीं है, अभी हम वही डिस्कस कर रहे हैं। अच्छा, नंबर एन में क्या होगा? अगर आप बोलोगे ऐसा होगा तो गलत है, बिकॉज मेरे भाई ध्यान से देखिए, पहली बात बोरॉन होता है एस पी टू बॉन्ड्स है ना, बोरॉन के पास होता है वेकेंट ऑर्बिटल। याद आया नहीं आया? होमवर्क दिया गया था आपको, ठीक है, मैंने आंसर वैसे बता के दिया था कि बोरॉन इज क्या, -m शोइंग ग्रुप, तो नाइट्रोजन ने लोन पर इसके वेकेंट ऑर्बिटल में दे दिया। सेम चीज यहाँ पे वेकेंट ऑर्बिटल में दिया, वेकेंट ऑर्बिटल में दिया। तो जब हमने resonance करवाया तो हमने क्या देखा, एन एन ये है, ऐसे साइड कर देते हैं ताकि आपको क्लियर दिखाई दे, ये है, एंड साथ में double bond double bond double bond, nitrogen ने दिया तो उसके ऊपर आ जाएगा प्लस चार्ज, बोरॉन ने लिया तो उसके ऊपर आ जाएगा माइनस चार्ज, माइनस प्लस। अब आया समझ या नहीं आया क्या चल रहा है? तो अगर आप ध्यान से देखो तो सिस्टम में क्या हो रहा है, टू फोर, लिटरली बेंजीन दिखना चाहिए आपको, सिक्स, तो ये भी एरोमेटिक कंपाउंड बन के आ जाएगा। बल्कि इसको हम लोग बोलते भी हैं, क्या बोलते हैं, इनऑर्गेनिक बेंजीन। क्या ग्रुप थर्टीन में पढ़ाया भी गया होगा, अगर आपने वो पढ़ लिया है तो बताया भी जाता है, इनऑर्गेनिक बेंजीन इसको बोला जाता है, बिकॉज लिटरली इसमें कोई कार्बन नहीं है, लेकिन पूरा का पूरा बेंजीन आपको बनते हुए दिखाई दे रहा है। तो लिख लीजिए, पॉज कर। अच्छा एक और इसमें करवा देते हैं आपको नंबर, बस बड़े डाउट पूछे। ये कंपाउंड है, क्या होना चाहिए, एरोमेटिक नहीं होगा ना, फर्जी क्वेश्चन क्यों नहीं होगा, बिकॉज साइक्लिसिटी नहीं है। ये तो ऐसा मत देखना कि सिक्स पाई हो गया तो एरोमेटिक हो जाएगा, वैसा नहीं काम चलता, ठीक है। ओके नेक्स्ट, तो एरोमेटिक के ऊपर हमने बहुत देख लिया, अब थोड़ा सा हम देख लेते हैं एंटी एरोमेटिक। तो लिख लीजिए anti aromatic, anti aromatic compounds. अच्छा इसकी शीट्स मिल जाएंगी आपको आज ग्रुप के ऊपर, तो, तो कर लेना। Anti aromatic compounds, anti aromatic compounds, देखिए इसके अंदर the compounds which are The cyclic compounds, the cyclic compounds which are, which are highly, highly destabilized, the compounds which are cyclic compounds which are highly destabilized, highly destabilized, destabilized due to the, due to the application of the Frost circle. याद आया जो A B M Os में जा रहे थे ना, वो भयंकर अनस्टेबल हो जाएंगे, बस वही बताया है। Due to the application of the Frost circle, of the Frost circle are known as anti-aromatic compounds, are known as anti-aromatic compounds. जो रूल्स हैं वो सेम फॉलो होंगे इसके अंदर भी, ठीक है। क्या होना चाहिए? LCCS साइक्लिक होना चाहिए, कॉन्जुगेटेड होना चाहिए, LCCS लगा के देखना पड़ेगा। बस जो अंतर आएगा वो कहाँ पे आएगा कि इंस्टेड ऑफ फोर एन क्या होना चाहिए था, फोर एन पाई होना चाहिए था। याद आया नहीं आया आपके सामने? याद क्या प्रूफ क्या कराया गया है ये तो, ठीक है। तो एंटी एरोमेटिक कंपाउंड्स ये सब होते हैं, पॉज करके लिख लीजिए। एक और इंपॉर्टेंट चीज ऐड कर लेना, इनमें कॉन्जुगेशन नहीं होता है। कॉन्जुगेशन दिखना अलग है एंड होना अलग है। मैं बोल रहा हूँ कि दिखता जरूर है लेकिन होता नहीं है, मतलब resonance नहीं होता। कितना इग्नोर्ड पॉइंट है ये भाई, बताएंगे आपको देखना कभी ना कभी बॉन्ड लेंथ या बॉन्ड ऑर्डर कुछ ना कुछ पूछ के इसमें मस्त क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। ओके, नंबर पी क्वेश्चन पे आइए फिर। तो पी मेरा क्वेश्चन ये है कि जो मैं सिस्टम बना के दे रहा हूँ सोच समझ के, क्या वो एरोमेटिक है या वो एंटी एरोमेटिक? फॉर एग्जांपल ये पूछ रहा हूँ, ठीक है। ट्राई करना है इसको। तो शीट्स करते रहना, एम एस चौहान को Homework दिया जा रहा है वो करते रहना। देखो मैं चेक वेक तो करने आ रही, बाकी आप, हम तो अपनी तरफ से सब दे रहे हैं, और एक बार भी हमने ढिंडोरा नहीं पीटा कि फ्री में दे रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं ना, ठीक है। बस वही वाली बात है ना, काम करते रहो, रिजल्ट्स चिंता, काम करना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, लेकिन सही डायरेक्शन। ओके, ये दिया गया, सोचिए इसको पॉज करके, सोचिए इसको एक बार पॉज करके, क्या आपके हिसाब से ये होना चाहिए या नहीं होना। ओके, देखिए सेम रूल्स है, L C C S, L C C S सब। मैंने फॉर एग्जांपल यहाँ से स्टार्ट किया, देखो आपकी मर्जी आपको कहाँ से स्टार्ट करना है। हाईलाइटर ले लेते हैं इस बार, ओके, फॉर एग्जांपल यहाँ से स्टार्ट किया, चलिए ओके, कॉन्जुगेशन है, साइक्लिक है, कॉन्जुगेशन है, साइक्लिक है, कॉन्जुगेशन है, साइक्लिक है, कॉन्जुगेशन साइक्लिक, ठीक है, सब है, सब है बिल्कुल। हम अगर ऊपर तक जाएं तो हमें समझ आ जाएगा कि पूरा का पूरा एलसीसीएस के अंदर आ गया, मस्त। अब देखिए कितने पाई इलेक्ट्रॉन्स हमारे पास प्रेजेंट हो रहे हैं सिस्टम में, 2 4 6 8 10 12 14 16। देखिए अगर जिसको पूरी नॉलेज नहीं होती बोलते हैं बीच में तो बेंजीन है, इधर बेंजीन है, हाँ तो 2 are aromatic and 1 is not aromatic, ऐसा नहीं होता, ठीक है। पूरा का पूरे के लिए बात होती है तो पूरा सिस्टम जो है वो बन जाएगा 4 एन पाई का मल्टीपल एंटी एरोमेटिक। आया समझ या नहीं आया, क्या चल रहा है? ठीक है, लिख लीजिए पॉज करके। अब आते हैं वापस, अब लिख लीजिए हेडिंग नॉन एरोमेटिक जो आखिरी बच रहा है, फिर तीनों को मिक्स करके क्वेश्चंस करने का मजा आएगा। Non aromatic, non aromatic, all compounds except, चाहे वो लीनियर हो या साइक्लिक हो, जैसा मर्जी, ठीक है। ऑल कंपाउंड्स एक्सेप्ट, अगर हम मैथ्स में बोले तो ऐसा आर माइनस एंटी एरोमेटिक आर, ठीक है। All compounds except aromatic anti aromatic. बाकी सब chemistry पढ़ना है, मैथ्स कहाँ, अरे मेरे भाई जेई में मैथ्स ही तो है। iit चले भी गए और अगर आपको मैथ्स नहीं आता है तो आप chemistry तक में फंस जाओगे। वहाँ पे हम पॉलीमर में, मेरे भाई जो पॉलीमर चैप्टर है वहाँ पे हम लोगों ने ट्रिपल ट्रिपल इंटीग्रेशन किए, सोचो पॉलीमर में जाके। ये तो अगर मैथ्स नहीं आता तो स्ट्रॉन्ग करो, बिकॉज अगर आप गलती से फॉर एग्जांपल iit पहुंच भी गए दो सब्जेक्ट के बदौलत, तो विदाउट मैथ्स तो नहीं हो पाएगा, लिख के दे रहा हूँ, ठीक है। तो all compounds except aromatic anti aromatic are known as non aromatic compound. वाह क्या डेफिनेशन है, बहुत सोच के बनाई गई है ऑब्वियसली मेरे द्वारा, लेकिन इसी में सब छुपा है, ठीक है, इसी में ही सब छुपा है। जैसे देखिए ध्यान से समझना, फॉर एग्जाम्पल मैंने लिया मिथेन, ये क्या है, नॉन एरोमेटिक है भाई। अब ये मत ढूंढते फिरना कि साइक्लिक है या नहीं है, तभी मैंने बोला कि बहुत ही छोटू सी डेफिनेशन है लेकिन सब कवर्ड है इसमें, साइक्लिक लीनियर जैसे मर्जी सब। फॉर एग्जाम्पल मैंने ये लिया, देखिए यहाँ पे एल सी सी एस नहीं बन पाएगा ना, हम यहाँ से बस यहाँ तक पहुँच पाएंगे, तो साइक्लिक बन ही नहीं पाया, तो ये बन के आ जाएगा नॉन एरोमेटिक। आया समझ या नहीं आया क्या चल रहा है? ये बन जाएगा नॉन एरोमेटिक, नॉन एरोमेटिक। अच्छा मेरे भाई अगर हम stability की बात करें stability की बात करें तो सबसे ज़्यादा स्टेबल क्या थे? प्रूव किया गया था frost सर्कल के द्वारा कि aromatic is the most stable and anti aromatic is the least stable. Anti aromatic is the least stable. तो बीच में क्या बच जाएगा? नॉन एरोमेटिक पर। Aromatic compounds are more stable than non aromatic than anti aromatic. Anti aromatic आ गया समझ? क्वेश्चंस करवाते हैं आपको। चलो अच्छा हाँ, पहले पॉज करके लिख लीजिए। Okay, number Q for example मेरे भाई आपको दिया गया है ये, मैं तीन चार क्वेश्चन साथ में लिख रहा हूँ, कॉल करके मैच करिए क्या होना चाहिए, ठीक है, जैसे हम ऑफिशियल क्लासेस में करते थे। यहाँ पे पोल पॉसिबल नहीं हो पाता है, वो हमारे हाथ में है ही नहीं। ये दिया गया है बोरॉन हाइड्रोजन एस यहाँ पे। ओके, पॉज करिए एक बार, ट्राई करिए। आइए देखिए नंबर क्यू की अगर मैं बात करता हूँ तो नंबर क्यू में तो क्लियरली हमें दिखाई दे रहा है मेरे भाई होना चाहिए resonance. क्या होना चाहिए? resonance. तो अगर मैं ध्यान से देखूं, करवा दीजिए resonance. लोन पेयर है, इधर से इधर, इधर से इधर, इधर से इधर। वैसे विदाउट resonance भी आपको दिखना चाहिए था कि रिंग के अंदर टू फोर सिक्स हो रहा है, लेकिन मैंने resonance करवा के और क्लियर करवा दिया। मैं प्रेफर करता हूँ resonance करना, तो उससे थोड़ी क्लैरिटी और मिलती है। तो आप देख सकते हो लिटरली बेंजीन बन गया, एरोमेटिक, एक मतलब एरोमेटिक। अच्छा इसको देख लेते हैं, इसमें क्या हो रहा है, resonance करवा दीजिए, नहीं भी करवाते हो तो भी बात वही रहेगी, because at the end of the day आपको दिख जाएगा कि भाई रिंग में तो टू पाई इलेक्ट्रॉन्स ही है ना, एक ही पाई है टू पाई, ये डबल बॉन्ड और रिंग के बाहर है, तो ये भी बन जाएगा एरोमेटिक, सॉल्व हो गया। Okay next S two four, boron के पास लोन पेयर होती है क्या? लेकिन क्या ये resonance में है? यस, बिकॉज ये एस पी, मेरे भाई ध्यान से देखा करो, ऐसे अंदर मत टिक मारो। एस पी टू है तो resonance में, कैसे resonance में होगा? ले सकता है ना वेकेंट ऑर्बिटल के अंदर। तो पूरे सिस्टम में एल सी सी एस तो मुझे दिखाई दे दिया, लेकिन पाई इलेक्ट्रॉन्स है फोर, फोर पाई इलेक्ट्रॉन्स के हिसाब से एंटी एरोमेटिक बन के आ जाएगा। अगर हम नंबर टी की बात करें, फोर पाई है, क्या एल सी सी एस है वो देख लेते हैं। तो स्टार्ट के चलते गए, resonance है, ठीक है, मेरे भाई ये resonance में नहीं है, ये है एस पी। आई गलती समझ, आई गलती समझ, जो इसको सोच रहे हैं एंटी एरोमेटिक, हमें पता ना कहाँ पे बच्चे फंसते हैं, रट चुका है भाई कहाँ पे फंसते हैं। ये तो यहाँ पे मैक्सिमम लोग फंसे होंगे। ये एस पी थ्री है जो resonance में ही नहीं है। अगर आप सोचते भी resonance करवाने के लिए तो आपको दिख जाएगा कि नाइट्रोजन के पांच बॉन्ड बन गए जो पॉसिबल ही नहीं है। तो ये हो जाएगा, मतलब क्रॉस क्यों, ये हो जाएगा नॉन एरो, क्या हो जाएगा भाई साहब, नॉन एरोमेटिक, नॉन एरोमेटिक। आया समझ? लिख लीजिए पॉज करके, लीजिए पॉज करके। ठीक है, तो दिमाग लगाइए, दिमाग लगाइए। ओके, आगे बढ़ने से पहले कुछ बेसिक चीज़ें हम समझना चाहेंगे। फॉर एग्जाम्पल मैं ये सिस्टम लेता हूँ, फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल तो जब भी एक साइकिल हो, जैसे आप देख सकते हैं ना, एक साइकिल है, मतलब एक साइकिल मतलब एक रिंग है, एक रिंग, एक रिंग, एक रिंग, एक रिंग में अगर लगातार पाई बॉन्ड्स होते हैं, जैसे ऑल्टरनेट पोजीशन पे, जैसे इसमें, इसमें, उन प्रकार के सिस्टम्स को हम बोलते हैं एन्यूलीन। क्या बोलते हैं? एन्यूलीन। मतलब बेसिकली हमने एक सिंगल मोनोसाइक्लिक सिस्टम लिया एंड उसके अंदर हम लोगों ने ऑल्टरनेट पोजीशन पे, मतलब कॉन्जुगेशन के हिसाब से पाई बॉन्ड्स लगा दिया। इसको हम बोलते हैं फोर एन्यूलीन, इसको हम बोलते हैं सिक्स एन्यूलीन, इसको हम बोलते हैं एट, इसी प्रकार से ten, twelve, four, six, eight, pause करके लिख। ओके, आते भाई नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। फॉर एग्जांपल आपको ये दिया गया है मॉलिक्यूल जिसका नाम है एट एन्यूलीन। अब हमें इसको देख के ये ज़रूर लगता है कि ये जो मॉलिक्यूल है वो होना चाहिए anti aromatic, because eight pi electron density इसके अंदर प्रेजेंट है, लेकिन ये एक्चुअल में बन जाता है नॉन एरोमेटिक। क्या बन जाता है? Non aromatic. ऐसा क्यों होता है? बिकॉज ये एक्चुअली प्लेनार नहीं होता, ये प्लेनार नहीं होता, ये एक्चुअली एग्जिस्ट करता है एक बोट शेप या टब शेप स्ट्रक्चर के अंदर, टब बोलना ज़्यादा अच्छा, tub shape, this is actually a tub shaped molecule. तो सिंस ये एक टब शेप्ड मॉलिक्यूल है, इसलिए ये नॉन प्लेनर है, वैसे तो ये मॉलिक्यूल है, ये तो लिटरली हाइट आ गया अब, इसलिए ये एक नॉन प्लेनर मॉलिक्यूल है, हेंस ये बन के आ जाता है नॉन एरोमेटिक। क्या बन जाता है? नॉन, पॉज करके लिख लीजिए, ठीक है। Next number we, for example हमने लिया अब टेन एन्यूलिन, एट देख लिया, अब टेन देख लेते हैं। तो अगर मैं लेता हूँ टेन एन्यूलिन, जो आपके सामने है टेन एन्यूलिन, ये वाला जो मॉलिक्यूल है ये भी एक्चुअली बन जाता है नॉन एरोमेटिक। क्या बन जाता है? नॉन एरोमेटिक। आप बोलोगे भाई कैसे, टेन तो होना चाहिए एरोमेटिक, लेकिन वही चीज़ है, सेम रीज़न है। यहाँ पे जो हाइड्रोजन है, यहाँ पे जो हाइड्रोजन है, हमने पेरी पेरी हाइड्रोजन रिपल्शन हो जाता है। तो सिंस दोनों हाइड्रोजन के बीच में रिपल्शन हो गया, तो जो कंपाउंड है वो बन जाता है नॉन प्लेनर, और जैसे ही हमारा कंपाउंड बन जाएगा नॉन प्लेनर, वो बन के आ जाएगा नॉन एरोमेटिक। क्या बन जाएगा? नॉन, ठीक है। अब ऑब्वियस सी बात है, अगर मैं इस रिपल्शन को ख़त्म कर पाऊँ, जैसे फॉर एग्जांपल मैंने ये मॉलिक्यूल लिया, मतलब टेन एनुलिन का ही मैं भाई ले रहा हूँ, लेकिन मैंने रिप्लेस कर दिया, देखना ध्यान से इसको, double bond double bond double bond H two. अब क्या हो रहा है, अब हमारे पास हाइड्रोजन ही मौजूद नहीं है। जब अपन के पास हाइड्रोजन ही मौजूद नहीं रहेगा, इसका मतलब वो चीज बन के आ जाएगी एरोमेटिक, बिकॉज रिपल्शन ही खत्म हो गया। जब रिपल्शन खत्म हो गया तो वो ऑटोमेटिकली प्लेनार बन गया, एंड जैसे वो प्लेनार बन गया Aromaticity वापस आ गई, ठीक है। सिमिलरली फॉर एग्जांपल मैं लेता हूँ इसी का भाई जो हमारे पास है ऑक्सीजन लगा दिया। आपको फंडा क्लियर हो रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ? बेसिकली मैं जो प्रॉब्लम है उसको ही मैंने जड़ से ख़त्म कर दिया। और जड़ क्या थी? जड़ हमारे पास थी हाइड्रोजन हाइड्रोजन का रिपल्शन। फॉर एग्जाम्पल मैंने ये लिया, तो अब आपको समझ आ ही रहा होगा कि जो नंबर X है वो आपके पास बन के आ जाएगा एरोमेटिक एंड नंबर Y भी बन के आ जाएगा एरोमेटिक। क्यों? बिकॉज रिपल्शन ही ख़त्म हो गया। जब रिपल्शन ही ख़त्म हो गया तो वो ऑटोमेटिकली हमारे पास एरोमेटिक बन के आ जाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट नंबर Z। अब फॉर एग्जांपल मैं क्या कर देता हूँ, सभी एनुलिन्स को साथ में लिख देता हूँ। मतलब फोर एनुलिन हमारे पास एंटी एरोमेटिक हम देख चुके हैं, सिक्स एनुलिन मतलब बेंजीन एरोमेटिक था। फिर हमने लिया eight annulene, eight annulene and non aromatic था जैसे आपको दिखाया गया, टेन पिछले पेज पे नॉन दिखाया गया। ठीक है, अब फॉर एग्जांपल मैं लेता हूँ ट्वेल्व एनुलिन। अब स्ट्रक्चर नहीं बना रहे हम, थोड़ा दिमाग लगाइए। फोर्टीन सोच समझ के क्या होना चाहिए, सिक्सटीन एंड एटीन। तो बेसिकली मैंने क्या बोला, मैंने सभी को यहाँ पे ले लिया। अच्छा अब लॉजिकली समझो, जो हमारे पास ट्वेल्व एनुलिन है वो क्या हो जाएगा, वो हमारे पास हो जाएगा ट्वेल्व है ना, आपको समझ आ ही रहा है, एंटी एरोमेटिक बन के आ ट्वेल्व वाला एंटी एरोमेटिक बन के आ जाएगा, लेकिन वीकली, वीक होगा, वीकली। अब बोलोगे वीक क्यों? क्योंकि लॉजिकली समझो ना, ट्वेल्व अगर एट वाला ही नॉन प्लेनैरिटी की तरफ जा रहा है तो ट्वेल्व वाला तो और नॉन प्लेनैरिटी की तरफ जा सकता है, इसलिए वो वीकली एंटी एरोमेटिक बन के आ जाएगा। ठीक है, मतलब स्लाइटली एंटी एरोमेटिक की तरफ टेंड करेगा जैसे बोलते हैं। अच्छा फोर्टीन वाला क्या हो जाएगा, फोर्टीन वाला एरोमेटिक हो जाएगा, कर सकते हो ना ये तो, लेकिन वीकली एरोमेटिक होगा। क्यों? वही रीजन है, जब इसका घर ही बहुत बड़ा हो गया तो ये किसी भी रूम में रह सकता है, तो नॉन प्लेनैरिटी की वही चांसेस हैं कि वो उसकी टेंडेंसी बढ़ जाती है। सिक्सटीन में लेता हूं, अब देखो सिक्सटीन तो मतलब बहुत बड़ा घर, समझ रहे, सिक्सटीन मतलब बहुत बड़ा घर, बहुत बड़ा घर। तो जब उसके पास बहुत बड़ा घर है तो वो वीकली भी क्यों रहना चाहेगा, वो वीकली भी क्यों अनस्टेबल रहना चाहेगा, इसलिए वो चला जाता है बिल्कुल आउट ऑफ द प्लेन, तो वो बन जाता है नॉन एरोमेटिक। जब घर ही उसका बहुत बड़ा हो गया तो वो बिल्कुल खुला हो गया, लाइक वैसा। तो इसने वही बात की हमने, वो क्यों अनस्टेबल रहना चाहेगा जब उसके पास मौका है, तो एटीन वाला बन जाएगा। अब वो लोग एटीन वाला नॉन एरोमेटिक क्यों नहीं बना? बिकॉज वही वाली बात है ना कि उसके पास जब एरोमेटिक बन के स्टेबल होने की चांसेस हैं तो वो नॉन एरोमेटिक क्यों बनना चाहेगा, अनस्टेबल क्यों बनना चाहेगा। ठीक है, ओके नेक्स्ट रेड फोर।
फॉर एग्जाम्पल आपके पास एक मॉलिक्यूल है, ढंग से करना है इसको, डबल बॉन्ड, यहाँ पे कार्बन, थोड़ा सल्फर भी डाल देते हैं ना, सल्फर आपके सामने बिल्कुल भी एक भी एग्जाम्पल नहीं लिया हमने, लेकिन वही वाली बात है, ऑक्सीजन का आई ही है वो। ठीक है, जेड फोर ट्राई करिए, जेड फोर ट्राई करिए, जेड फाइव, जेड फाइव में मैंने आपसे बोला है compare the bond lengths of A B C, and ये आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। लेक्चर अभी ख़त्म नहीं हुआ, लेकिन जैसे हर क्वेश्चन, हर लेक्चर में आपको एक दो क्वेश्चन कमेंट सेक्शन में बताने के लिए दी जाते हैं, में से इस वाली वीडियो के लिए ये bond length of A B C compare करना है। ये है ए, इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है ये है बी, मतलब मैं सी डबल बॉन्ड ओ ले रहा हूँ, सी डबल बॉन्ड ओ ले रहा हूँ, ये सेवन मेंबर्ड रिंग है, ये डबल बॉन्ड ओ। ओके, आइए डिस्कस कर लेते हैं। ये आपके पास Homework है, कमेंट सेक्शन में आपको ऑर्डर लिखना है, एबीसी बॉन्ड लेंथ का ऑर्डर क्या होना चाहिए। ये वाला कंपाउंड क्या हो जाएगा, जो हमारे पास जेड फोर है, जेड फोर हमारे पास बन के आ जाएगा, क्या बन जाएगा, ठीक। क्या ये आपको समझ आ रहा है एरोमेटिक क्यों बन रहा है? बस ध्यान से देखिए, two four six eight ten, तो टेन पाई इलेक्ट्रॉन्स है, इसलिए ये एरोमेटिक बन के आ जाएगा। ठीक है, एरोमेटिक बन के आ जाएगा। आइए अब आपको हम ओलंपियाड के क्वेश्चंस करवाते हैं, I N C H O के क्वेश्चंस करवाते हैं। ओके भाई साहब, देखिए इसको फिर ध्यान, ये हमारे पास I N C H O के क्वेश्चंस हैं, इसके हैं I N C H O literally chemistry olympiad. Try करिए इस क्वेश्चन को, थ्योरी देख लीजिए एक बार। इस थ्योरी में इंटरेस्टिंग पॉइंट मैं आपको एक और बताना चाहता हूँ, ठीक है, प्लीज़ अंडरस्टैंड। huckel नहीं था जिसने बेंजीन को आइसोलेट किया था, जिसने एरोमेटिक कंपाउंड्स को आइसोलेट किया था या डिस्कवर किया था, that was actually Michael Faraday. तो लोग पूरा Aromaticity पढ़ लेते हैं, लेकिन उनको यही नहीं पता होता कि चैप्टर किसने बनाया। चैप्टर हक्कल्स ने नहीं बनाया है, माइकल फैराडे ने बनाया है, ठीक है। ये पूरा का पूरा फिर हक्कल्स का वो दिया गया, आप पढ़ सकते हो। मुद्दे पे आते हैं, क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, पॉज करके कर लीजिए। कंपाउंड ए क्या बन जाएगा, एरोमेटिक बन जाएगा। पेरिफेरल पे आप गिन सकते हो एल सी सी एस के द्वारा। पेरिफेरल पे आपके पास हो जाएंगे two four six eight ten twelve fourteen, fourteen pi electrons present है पेरिफेरल पे या बाउंड्री पे, इसलिए वो एरोमेटिक बन के आ जाएगा। सेकंड क्वेश्चन मेरे भाई, ये भी I N C H O question है, ट्राई करिए।
ट्राई करिए पॉज करके। आपसे बोला गया है the preferred structure of cyclo octatetraene is, ठीक है, तो क्या बन के आ जाएगा? आज ही बताया गया है, ये वन एनसीईआरटी लेवल क्वेश्चन है ये तो, ये तो आपको पता ही होना चाहिए कि आपके पास boat form, sorry tub form में एग्जिस्ट करेगा। नेक्स्ट, ये भी हमारे पास INCHO का ऑफिशियल क्वेश्चन है। क्या बोला गया है? कंपाउंड जो आपके पास दिया गया है क्या वो एरोमेटिक है, नॉन एरोमेटिक है, एंटी एरोमेटिक है? देख लीजिए ध्यान से। तो टू फोर सिक्स एरोमेटिक बन के आ जाएगा, वेरी सिंपल। नेक्स्ट आइए, ये भी हमारे पास INCHO का क्वेश्चन है, कुछ ऊपर दिया गया है, ज्ञान आप पढ़ सकते हैं। आते हैं इसके ऊपर। Among the heterocyclic compounds listed below the compound that is aromatic in nature is oblique R. Pause करके ट्राई करिए। तो मेरे भाई ये क्या हो जाएगा? sp3, sp3 है तो ये हो जाएगा नॉन एरोमेटिक, एंटी एरोमेटिक नहीं होगा, नॉन एरोमेटिक हो जाएगा। ये वाला एरोमेटिक, ये वाला एरोमेटिक, ये वाला नॉन एरोमेटिक। करेक्ट आंसर बन के आ जाएगा बी एंड सी। दो मार्क्स मिल गए फोकट के। पॉज करके लिख सकते हो अगर आप लिख रहे हो तो। ऑफिशियल स्क्रीनशॉट से आप देख सकते हो, वाटरमार्क तक है एच बी सी एस सी का, ठीक है, जो करवाता है ये, ये ऑफिशियल साइट से ही लिया गया है ये मेरे भाई। नेक्स्ट आइए, उसके बाद ये दिया गया है यूज द, वही सेम चीज़ aromatic, non aromatic, anti aromatic बोला गया, पूरे सॉल्व कर लेते हैं। आप पॉज करके देख सकते हो। बोरॉन दिया गया है, ये बन जाएगा एंटी एरोमेटिक। टू वाला आज ही आपको दिखाया गया है नॉन एरोमेटिक। थ्री वाला ध्यान से देखिए, तो थ्री वाले में क्या क्या हो रहा है अपन के पास, two four six eight ten twelve fourteen sixteen eighteen, तो एरोमेटिक बन के आ जाएगा एटीन पाई। ठीक है, इसको देख लीजिए, पेरिफेरल है हमारे पास ये, उसके ऊपर है two four six eight ten twelve, twelve मतलब क्या हो जाएगा एंटी एरोमेटिक। फाइव वाला ये क्या हो जाएगा नॉन एरोमेटिक। अच्छा सिक्स को कैसे देखेंगे, एक तो हो गया resonance करवा के, विदाउट resonance भी आप देख सकते हो, टू पाई है एरोमेटिक। सेवन वाला टू फोर सिक्स एरोमेटिक, ये नॉन एरोमेटिक। ठीक है, ये भी आपके पास INCHO का पी वाई क्यू था, डिब्बे आप खुद भर लेना, कीजिए ध्यान से। ओके, कितने क्वेश्चन हो गए आज हमारे। जेड फाइव Homework दिया गया कमेंट्स बताने के लिए, Z six, Z seven, Z eight, Z nine, Z ten, Z eleven पे हम आएंगे।
Z eleven. Okay, सोचिए भाई ध्यान से, अब क्वेश्चन करना। मेरा क्वेश्चन ये है, compare the ease of rotation, compare the ease of rotation, ease of rotation मतलब कौन सा घुमाना ज़्यादा आसान है। फॉर एग्जाम्पल मॉलिक्यूल ए, मतलब किस बॉन्ड के अलॉन्ग देख रहा हूँ, ऑब्वियसली इस बॉन्ड के अलॉन्ग घूमेगा तो यही से ना, रिंग थोड़ी घुमा सकते हो आप, दो चीज़ें दोनों के बीच से घुमाया जाएगा वो, बस वही है। दूसरा आपको ये दिया गया है, बेसिकली वही है, indirectly directly application of aromaticity. तीसरा आपके पास, एक बार पॉज करके ध्यान से ट्राई करना, पॉज करके ट्राई करना, molecule A bond molecule bond, try करिए। ठीक है। ईज ऑफ रोटेशन मतलब क्या है कि कहाँ पे रोटेट करना आपके पास ज़्यादा आसान है। आइए फिर डिस्कस करते हैं। आई होप आप लोगों ने पॉज करके सॉल्व किया होगा। देखिए अगर मैं यहाँ पे करवाता हूँ रोटेशन, रोटेशन पहली बात डबल बॉन्ड में तो हो नहीं पाएगा, लॉजिकली समझो सिंगल बॉन्ड्स में ही हो पाएगा, बिकॉज डबल एंड ट्रिपल को तो तोड़ना ही मुश्किल है। तो वो देखने के लिए हमने करवा दिया resonance, resonance करवा दीजिए, माइनस एंड प्लस, ये प्रेफरेबल होगा। ऐसा क्यों प्रेफरेबल होगा? बिकॉज लिटरली अभी हमने पूरा लेक्चर ही उसके ऊपर बिताया है। अब यहाँ पे कोई एलसीसीएस नहीं बन रहा, अब दो अलग अलग रिंग्स हैं, मतलब इसका एलसीसीएस अलग, इसका एलसीसीएस अलग, ये एरोमेटिक है, ये भी एरोमेटिक है, तो भयंकर स्टेबल सिस्टम है, मतलब resonance स्ट्रक्चर एग्जिस्ट करेगा ढंग से। सिमिलरली फॉर एग्जांपल अगर मैं इस मॉलिक्यूल को लेता हूँ, करवाइए resonance, किस डायरेक्शन में होना चाहिए? इस डायरेक्शन में। क्यों? कि जैसे आप ये करोगे माइनस एंड प्लस, ये बन जाएगा। वंस अगेन एरोमेटिक, एरोमेटिक, दोनों ही सिस्टम्स एरोमेटिक। अब सेम चीज यहाँ पे करोगे, किसी भी डायरेक्शन में करोगे आपको दिख जाएगा ऑटोमेटिकली। फॉर एग्जाम्पल आपने ऊपर की तरफ किया, ऊपर वाला बन जाएगा एंटी एरोमेटिक, नीचे की तरफ किया तो नीचे वाला बन जाएगा एंटी एरोमेटिक। तो एक सिस्टम हमेशा एरोमेटिक रहेगा, एक हमेशा एंटी एरोमेटिक। तो क्या ये वाला बॉन्ड टूटना चाहेगा? बिल्कुल नहीं टूटना चाहेगा। समझ आ रहा है क्यों नहीं टूटना चाहेगा? बिकॉज ये वाला तोड़ते ही aromatic and anti aromatic, anti aromatic बन रहा है, तो बी वाला टूटना ही नहीं चाहेगा, सॉरी सी वाला टूटना ही नहीं चाहेगा। जब सी वाला टूटना ही नहीं चाह रहा है तो फिर रोटेशन कहाँ से आएगा भाई? अब आते हैं ए वर्सेस बी के ऊपर।
ए वर्सेस बी को मैं कैसे सोचूं, अब हम ये समझने की कोशिश करें। ए वर्सेस बी को हम लोग कैसे सोचें, तो ध्यान से देखिए, ए वर्सेस बी में दोनों ही एरोमेटिक हैं, लेकिन लॉजिकली समझो ना, जब Aromaticity डिफरेंशिएटिंग फैक्टर नहीं बचा तो क्या बच जाएगा, resonance देखना पड़ेगा। मेरे भाई यहाँ पे resonance ज़्यादा होगा, यहाँ पे भी ज़्यादा होगा with respect to this and this, मतलब नेट स्ट्रक्चर अगर आप बना के देखो यहाँ पे ज़्यादा structures हो जाएंगे, इसलिए वो वाला ज़्यादा स्टेबल बन जाएगा। तो B is more stable than A is more stable than C जब सिंगल बॉन्ड बनता है, इसलिए वो सिंगल बॉन्ड में ही रहना चाहेगा। बस ये फंडा आपके पास यूज हो रहा है। पॉज करके लिख लीजिए इसको, पॉज करके लिख लीजिए। नेक्स्ट Z12 ट्राई करिए। मेरा क्वेश्चन ये है, ध्यान से लिखना इसको, compare the rate of PPT formation, compare the rate of PPT formation with AgNO3, compare the rate of PPT formation with AgNO3। ठीक है, ट्राई करिए इसको। ये तो सिंपल लगना चाहिए अब, मतलब सिंपल ही है। और एग्जाम ये दिया गया है, और एग्जाम ट्राई कर लीजिए, A B C D pause करके ट्राई करिए। क्वेश्चन वही है, क्या ये आपके पास क्या बोलते हैं एरोमेटिक, सॉरी क्या ये आपके पास रेट का ऑर्डर क्या होना चाहिए। ओके देखिए भाई साहब क्या हो जाएगा, बेसिकली होगा क्या पहले वो समझते हैं। अगर मैं कोई भी आर एक्स लेता हूँ, एक्स मतलब halogen, R X alkyl halide है, उसको मैं रिएक्ट करवा रहा हूँ ए जी एन ओ थ्री के साथ, तो क्या रिएक्शन हो जाएगा भाई, आपके पास ए जी एक्स बनेगा ना, double displacement reaction A G X, and साथ में R plus N O three minus one. तो मेरे भाई बेसिकली आपके पास एक कार्बोकटायन बन के आ रहा है, आपके पास एक कार्बोकटायन बन के आ रहा है। समझ आ गया? तो मैं कार्बोकटायन की stability देखनी है, तो यहाँ पे ये बनेगा, यहाँ पे ये बनेगा, यहाँ पे ये बनेगा, यहाँ पे ये बनेगा। तो देखो ये हो जाएगा एंटी एरोमेटिक। अब इसमें भी मैं आपको फंसाऊंगा कुछ कुछ जो गड़बड़ करते हैं। एरोमेटिक, एरोमेटिक, मेरे भाई ये है नॉन एरोमेटिक। ये मत देखना कि यहाँ पे resonance हो रहा है तो ज़्यादा स्टेबल है। एंटी एरोमेटिक में resonance दिखता भी है फिर भी resonance नहीं होता है भाई साहब, हजार बार बता दिया है। तो मोस्ट स्टेबल कौन सा बन जाएगा, देखो जैसे पिछले क्वेश्चन में हमने देखा था कि बी एंड सी में तो सेम बन रहा है Aromaticity, लेकिन सी वाले में ज़्यादा resonance है, इसलिए C will be more stable than B will be more stable than D will be more. तो यही हमारे पास पीपीटी फॉर्मेशन का ऑर्डर बन के आ जाएगा। लिख लीजिए पॉज करके। नेक्स्ट Z13, ढंग से करना है इसको, ढंग से करिएगा इसको। फॉर एग्जाम्पल आपके पास दिया गया है ये मॉलिक्यूल Z13 एवं Z14 ये है आपके पास। पॉज करके ट्राई करिए इसको, जल्दबाजी मत करिएगा, बिकॉज पुराने बैचेस में बहुत अच्छे अच्छे बच्चों ने भी इसको गलत किया। अच्छे बच्चे मतलब जिन्होंने लिटरली ओलंपियाड्स किए हैं, क्वालिफाई KVPY करके आए हैं, iit Bombay भी गए हैं, उन बच्चों की बात कर रहा हूँ। ओके, डिस्कस कर लेते हैं पहले तो क्या होना चाहिए। सबसे पहले अगर मैं Z13 की बात करता हूँ, ये मेरे देखिए मेरे भाई, ध्यान से देखिए, ध्यान से देखिए, ध्यान से देखिए। कुछ लोगों को लगता होगा, जो अभी डाउट आ भी रहा होगा, मैं समझ रहा हूँ, जानता हूँ रग रग बच्चों के, कि भाई साहब पेरीफेरल पे तो, पेरीफेरल पे तो, पेरीफेरल पे तो 2 4 6 8 है, एंटी एरोमेटिक होना चाहिए। आपने 10 कैसे गिने थे पहले? भाई थोड़ा दिमाग तो लगा लिया करो। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बोलता हूँ इसको, थोड़ा दिमाग तो लगा लिया करो भाई, जिन लोगों को डाउट आ रहा है क्लियर हो जाएगा वो आपका। resonance करवा दो ना, और ये तो मॉलिक्यूल इसी फॉर्मेट में ज़्यादा रहना चाहेगा। क्यों? बिकॉज अब आपको दिख रहा है कि जो पेरीफेरल है, जो पेरीफेरल है, अब देखो ना, अब दिख गया पेरीफेरल है, अब उस पर 10 इलेक्ट्रॉन्स हो गए, अब उस पर 10 इलेक्ट्रॉन्स हो गए, इसलिए ये बन के आ जाएगा एरोमेटिक। अब ऑब्वियस सी बात है, दूसरे लोगों को लग रहा होगा भाई Z40 नहीं होगा। स्टार्ट करते हैं यहाँ से चलना, चलता गया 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 चलता गया, तो 2 4 6 8 10, 10 इलेक्ट्रॉन्स है, तो एरोमेटिक होना चाहिए। अब ऑब्वियसली कुछ लोग जो बैठे होंगे वो बोल रहे होंगे भाई साहब वो सब कुछ है, लेकिन अगर मैं resonance करवा दूं तब तो ऐसा नहीं होना चाहिए। अरे मेरे भाई करवा देते हैं ना, लो तो सही, करवा तो रहे हैं, 2 मिनट रुकिए तो सही, करवाइए।
अब भी पेरिफेरल देखो ना, चलता क्या मैं यहाँ से, पेन का साइज वो हो चुका है जो Sachin Rana लॉकडाउन में हो गया था, तो पतला करने दी या ध्यान से देखिए। तो फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ से चलना स्टार्ट किया, चलिए चलता गया चलता गया चलता गया चलता गया चलता गया चलता गया चलता गया, तो देखो पूरा सिस्टम आ गया, एक मोनोसाइक्लिक सिस्टम आ गया। टू फोर सिक्स एट टेन, ये तो अभी भी नहीं आया ना, ये तो मेरे भाई अभी भी नहीं आया बीच में, तो ये दोनों के दोनों ही एरोमेटिक है, एरोमेटिक एवं एरोमेटिक। अच्छा जेड फिफ्टीन के ऊपर आ जाते हैं। जेड फिफ्टीन तो मेरे हिसाब से आपको दिख ही रहा है क्या होने वाला है। जेड फिफ्टीन में आपको लग रहा होगा कि एरोमेटिक होना चाहिए, लेकिन ये हो जाएगा नॉन एरोमेटिक। अब बोलोगे भाई ये कैसे हो गया? जब भी हमारे पास बड़े एलिमेंट्स हो, बड़े एलिमेंट्स, जैसे मैंने ले लिया सल्फर या सेलेनियम ले लिया मैंने सल्फर की जगह, या फॉर एग्जांपल फॉस्फोरस ले लिया मैंने सल्फर की जगह, तो वो सब के सब हमारे पास बड़े साइज वाले हैं। जैसे कार्बन के लिए, कार्बन के नीचे क्या आता है सिलिकॉन, तो वो भी लिख देते हैं, सिलिकॉन ले लिया। तो ये सब के सब क्या है, बड़े ग्रुप है, बड़े। ऐसे इमेजिन करो, ऐसे आंख बंद करके एक रिंग है, उसके बीच में मैंने एक छोटी बॉल डाली, इस एरिया में छोटी बॉल, लेकिन एक बार मैंने बड़ी बॉल डाल दी, तो इमेजिन करो रिंग ऐसे जा रही है, ठीक है, बस वही चीज़ हो रही है। तो जब मैंने बड़ी बॉल डाली तो रिंग ऐसे फैल जाएगी, और जैसे वो फैल जाएगी तो वो डिफरेंट प्लेन में चली जाएगी, इसलिए वो मेरे भाई आपके पास बन के आ जाएगा, क्या बन जाएगा, नॉन एरोमेटिक, नॉन, ठीक है। अच्छा पॉज करके लिख लीजिए, पॉज करके लिख लीजिए। लास्ट क्वेश्चन जेड सिक्सटीन, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन, लेकिन मैं उसके लिए नहीं ले रहा हूँ ये क्वेश्चन, कुछ और बताना, एरोमेटिक है वो पूछ भी नहीं रहा हूँ मैं। ध्यान से देखिए, ये जो लोन पेयर है, मैंने ये पूछा जो लोन पेयर है मतलब जो नाइट्रोजन है उसका हाइब्रिडाइजेशन क्या है, मतलब नाइट्रोजन का हाइब्रिडाइजेशन क्या है। तो एक दो तीन चार एस पी थ्री लगना चाहिए, लेकिन एस पी थ्री नहीं होगा, इज एक्चुअली टू। ये क्वेश्चन भी आपको मेरे नोट्स में मिल जाएगा, JEE Advance में आ चुका है, उससे पहले मैंने करवाया है। अगर आप हमारे नोट्स खोल के भी देखना चाहते हो, वैसे तो आपको यूट्यूब पे वीडियोस मिल जाएंगी जहाँ पे मैंने बताया कि कौन से वीडियो से कौन सा क्वेश्चन, तो वो भी आप देख सकते हो, सब बता के रखा है मैंने with date with time stamps, ठीक है। तो ये एस पी टू होगा। आप बोलोगे एस पी टू कैसे? अरे मेरे भाई resonance.
resonance. Advance में आने से पहले हम पढ़ा चुके हैं इसको भाई, कैसे चेंज हो जाता है जो आपको दिख रहा होता है। और ऐसे एक क्वेश्चन नहीं, बहुत सारे क्वेश्चन जो एक तो बड़ी डीपीपी भी देता हूँ जो बच्चों को पता होगा, जो हमसे पहले पढ़ चुके। ओके, तो वन टू थ्री दिख गया, इसलिए वो हो जाएगा एस पी एस पी। ठीक है, Homework मिल जाएगा टेलीग्राम के ऊपर, link in the description. Please make sure आप वीडियो को लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को, बहुत मेहनत लगती है वीडियो बनाने के लिए। ठीक है, मिलते हैं फिर नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। ऑल द बेस्ट, जय हिंद।